नीदरलैंड्स को जीत के लिए चाहिए थे 411 रन, फिर हो गया बड़ा चमत्कार, दुनिया हो गई हैरान। ये दोस्तों वर्ल्ड कप 2023 का आखिरी लीग मुकाबला भारत और नीदरलैंड्स के बीच में खेला गया। ये बड़ा मुकाबला काफ़ी हाई वोल्टेज और हाई स्कोरिंग मोड पर खत्म हुआ। तो बताएंगे आखिरी ओवर तक कौन सी टीम ने इस बड़े मुकाबले को अपने नाम कर लिया और कैसे टीम इंडिया की ओर से shreyas iyer और kl rahul ने वर्ल्ड कप 2023 में सबसे बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम दर्ज करते हुए एक नया इतिहास बना दिया। तो बताएंगे आपको इस बड़े मुकाबले का पूरा हाईलाइट वीडियो। आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा लीजिए। दोस्तों आज टीम इंडिया ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया और टीम इंडिया की ओर से रोहित शर्मा और शुभमन गिल ने ताबड़तोड़ अंदाज में टीम इंडिया की शुरुआत की और इन दोनों ने पहले विकेट के लिए मैच ग्यारह ओवर में सौ रन जोड़ दिए। जब शुभमन गिल ने मैच बत्तीस गेंदों पर इक्यावन रन की ताबड़तोड़ पारी के लिए जब इन्होंने तीन चौके और चार शानदार छक्के लगाए, तो वही कप्तान रोहित शर्मा ने चौवन गेंदों पर इकसठ रन का योगदान दिया। कप्तान रोहित शर्मा ने भी आठ चौके और दो शानदार छक्के लगाए। उसके बाद में virat kohli ने भी छप्पन गेंदों पर इक्यावन रन की पारी खेली, लेकिन उसके बाद में अहम बल्लेबाजी का रोल निभाने आए shreyas iyer और kl rahul का तूफान देखने को मिला। इन दोनों ने आते ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी शुरू कर दी और एक के बाद एक लंबे लंबे छक्के लगाना शुरू कर दिया। shreyas iyer ने नाबाद चौरानवे गेंदों पर एक सौ अट्ठाईस रन की पारी खेली, जहां इन्होंने दस चौके और पांच शानदार छक्के लगाए। तो वहीं kl rahul ने मैच बासठ गेंदों पर अपना शानदार शतक जड़कर वर्ल्ड कप में सबसे तेज शतक का रिकॉर्ड बना लिया। जब kl rahul द्वारा आज ग्यारह चौके और चार छक्कों की ताबड़तोड़ पारी खेली गई, जिसकी बदौलत टीम इंडिया ने तेज गति से इस बड़े स्कोर में चार सौ का इजाफा कर लिया और वर्ल्ड कप में ऐसा दूसरी बार करने वाली टीम इंडिया दुनिया की पहली ऐसी टीम बन चुकी है। टीम इंडिया इससे पहले भी चार सौ का स्कोर पार कर चुकी थी और नीदरलैंड्स को चार सौ ग्यारह का लक्ष्य दे दिया।
जवाब।
में लक्ष्य का पीछे करने उतरी नीदरलैंड्स की शुरुआत बेहद खराब रही, जब मोहम्मद सिराज ने उनके ओपनर्स को मैच चार के स्कोर पर पवेलियन में पहुंचा दिया और टीम इंडिया को पहली सफलता दिला दी। उसके बाद में तो मानो विकेटों की जड़ी लग चुकी थी। जब virat kohli ने भी टीम इंडिया के लिए आज अहम विकेट चटकाए तो वे रविंद्र जडेजा और कुलदीप यादव का कहर देखने को मिला, जिसकी बदौलत लड़ते फिरते किसी भी तरह से नीदरलैंड्स दो सौ के करीब पहुंच गया। जब टीम इंडिया इस बड़े मुकाबले में जीत के बेहद करीब आ चुका था। नीदरलैंड्स पूरी तरह से डैश मैच होता हुआ नजर आया। जवाब में टीम इंडिया ने आज वर्ल्ड कप में लगातार नवी जीत प्राप्त कर ली है और टीम इंडिया की जीत के हीरो रहे जहां kl rahul और साथ में shreyas iyer, इन दोनों ने ताबड़तोड़ अंदाज में शतक लगाए और टीम इंडिया का इस बड़े मुकाबले में जिताने में योगदान रहा। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी अपडेट आप लोगों को मिलती रहे।